नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है इंडियाटेक के एक और वीडियो में दोस्तों आज हम डिसकस करेंगे कि अगर आपके बैंक अकाउंट से कोई सर्विस चाल हुए जिसका मंतली चार्ज करता है और आपके अकाउंट पे कौन-कौन से सर्विस लगी हुए है जिसका मंतली चार्ज करता है तो उसको कैसे देखते हैं और कैसे डिसेवल करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने इंटरनेट बेंकिंग में लॉग ना होगा और उसके बाद ये customer services पर जाके service request पर click करना होगा जब आपका service request आजाएगा तो ये आप bank account select करेंगे जो पहला option है bank account और दिखिए यहाँ पर सबसे last पर option आ रहा है ECS NACH mandate cancellation तो आपके जो भी mandate होंगे वो इसमें दिख जाएंगे जो आपके bank account से link होंगे तो आप इस पर click करेंगे तो ये पूछ रहें कौन से account number के लिए चाहिए तो आप यहाँ से अपना account number select कर लेंगे और दिखिए मैंने एक small case लिया हुआ था बसंद महिश्वरी का तो ये दिखिए उसका ये amount कटता है और ये उसका urn number वगरा दिया हुआ है तो ये एक mandate लगा हुआ है मेरे account पे जिसका मेरे को हर्मनतली चार्ज करना पड़ता है अब मैं इस service को disable करना चाहता हूँ तो इसको disable कैसे करना है अगर आप कहाँ पर multiple होंगे तो आप select कर लेंगे आप आई एगरी पर क्लिक करेंगे और इसको submit कर देंगे उसके बाद आपके mobile पर एक OTP आएगा उस OTP को आप यहाँ पर डाल देंगे और submit तो आप देख सकते हैं कि जो आपकी request है वो जा चुकी है और जिए एक दिन में complete हो जाएगी तो आप दुबार आके देख सकते हैं आपको यहाँ पर वो service नहीं दिखेगी तो इस तरीके से आप कोई भी आपका mandate जो लगा हुआ है आपकी saving account पे उसको बंद कर सकते हैं तो आज की वीडियो में इतना है अगर आपको यह अच्छा लगा हो तो इसाए लाइक कर सकते हैं और अगर आपके से related कोई भी question है तो आप comment box में पूछ सकते हैं देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवादू